Hello everyone, मैं हूँ गौरब यादब, आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने YouTube चैनल में, तो आज मैं आपके लेकर आए हूँ, Be Look Up With Trim Function, इसमें हम मारे Be Look Up Value के अंदर अगर unwanted space होते हैं, तो हम यहाँ पर Trim का Function यूज करके, अपनी Look Up Value को आपर output ले आते हैं, तो इसका हम यूज कैर से करते हैं, वो मैं आपको Simple Way में बता देता हूँ, Simple सा हम Be Look Up Use करेंगे, इसके साथ Trim का Function यूज करेंगे, Look Up Value पे जाएंगे, इसका Bracket बंद करेंगे, कॉमा करेंगे, इसके against हमें एक और Trim का Function यूज करना है, और Trim के Function के साथ ही, यहाँ पे में टेवल एरे में आके, Registration Date से Sale Unit उठाना है, तो इसे Select करके, और पूरी Range को Freeze कर लूँगा, so that मेरी Range भागे नहीं कहीं पे, then मैं यहाँ पे कॉमा लगाऊंगा, 4, then, 0, और Bracket 1, अगर यहाँ पे Simple Enter रहेंगे, यह Look Up की Value नहीं आएगी, तो इसके लिए मैं को द्वारा से F2 करना है, अगर F2 नहीं करते, द्वारा नहीं करते हैं, इसके साथ कर लेंगे, जैसे हमारा Formula हमें यहाँ पे Bracket 1 करते हैं, Control Shift के साथ मैं को Enter मारा है, Simple Enter मारा था हमने पहले, अगर Simple Enter मारेंगे तो फिर से Data नहीं आएगा, यहाँ पे Control Shift प्रेस करना है और Enter मारना है, अब Data आ गया, तो इसे हम Track कर देंगे, तो यह है आपकी Look Up के साथ Trim Function यूज करने की Trick, अगर आपको यह Trick अच्छी लगी है तो आप वीडियो को Like करें, कमेंट करें चैनल को सस्क्राइब पर लें,